Hello friends, welcome to EduCraze. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओएनजीसी की recruitment के बारे में। ओएनजीसी की तरफ से एक नोटिस जारी की गई है जिसमें 4000 से भी ज़्यादा सीट्स पर recruitment की जाने वाली है। तो इसी नोटिस को हम डिटेल में प-, जानने वाले हैं। तो इस वाले वीडियो में हमारा जो मेनली फोकस है वो होगा कि online apply कैसे करना है। online apply करने का जो प्रोसीजर है वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि, अ, ट्रेड अप्रेंटिस के लिए और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए दोनों के लिए जो क्राइटेरिया है अप्लाई करने का वो थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस है, इसलिए क-, स्टूडेंट्स को इसमें कन्फ्यूजन हो रहा है। सैलरी स्ट्रक्चर, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, ये सब चीज़ें ज़्यादातर कैंडिडेट को पता है, लेकिन online apply करने में कन्फ्यूजन है, इसलिए हम इस वीडियो में ज़्यादा फोकस करेंगे online apply करने के प्रोसीजर पर। ठीक है, तो आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले काइंडली रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो, ताकि आपको हर एक गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
तो फ्रेंड्स, यह है Official Notice जो कि ओएनजीसी की तरफ से जारी की गई है, जिसमें हम पहले तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कस करेंगे, उसके बाद how to apply वाले सेक्शन पर जाएंगे। ठीक है, तो पहले कुछ चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ पर वैकेंसी टेबल है, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है candidate is to choose on and can apply for one trade. आप एक टाइम पर सिर्फ, आ, सिर्फ एक ही वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। नॉर्थन सेक्टर, देहरादून, दिल्ली और जोधपुर जैसे जो एरिया हैं ये नॉर्थन सेक्टर में आते हैं। इनके सामने आपका जो ट्रेड है वो दिया गया है, पोस्ट का नाम। इसके सामने आपका वैकेंसी है कि पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है। तो ये जोधपुर वगैरह आ गया नॉर्थन सेक्टर में। इस तरह से आप पूरा वैकेंसी टेबल देख सकते हो। और अब जा, आप जहाँ जो भी सेक्टर से बिलोंग करते हो आप वहाँ से अपने क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के हिसाब से अप्लाई कर सकते हो। ये हो गया पूरा वैकेंसी टेबल। इसके नीचे नोट है, the trades mention and number of seats mention above tentative. मतलब ओएनजीसी को पूरा अधिकार है कि वो नंबर ऑफ वैकेंसी जो है इसमें चेंजेस कर सकती है। इसके बाद एज क्राइटेरिया देखेंगे। मिनिमम एज होगी 18 इयर्स, मैक्सिमम होगी 24 इयर्स। 17 अगस्त 2020 को, मतलब 17 अगस्त को आपकी एज 18 से 24 के बीच में होनी चाहिए। इसके बाद एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर दिया गया है category wise. Friends, maximum candidates को ये सब जो बेसिक चीज़ें हैं ये पता होती हैं, सिर्फ online apply कैसे करना है इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है, तो हम उसी पर मेन फोकस करेंगे। ठीक है, इसके बाद क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया यहाँ पर मेंशनड है। यहाँ पर नीचे नोट दी गई है कि सीरियल नंबर 1 से 19 तक आपका ट्रेड अप्रेंटिस का जॉब है, जिसमें आईटीआई या फिर ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। ये जो ट्रेड है, ट्रेड नंबर 1 से लेकर 19 तक यहाँ पर वेल्डर तक आपका जो ट्रेड है, ये ट्रेड अप्रेंटिस के लिए जॉब है और ये आईटीआई ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। और 20 से लेकर 25 तक जो है ये टेक्नीशियन अप्रेंटिस की जॉब है जिसमें डिप्लोमा आपका नेसेसरी है। इसके बाद ट्रेनिंग पीरियड होगा 12 महीने का, लेकिन जो लाइब्रेरी असिस्टेंट है इसमें आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा छः महीने का, ठीक है। स्टाइपेंड जो होगा वो ONGC के रूल्स के हिसाब से मिलेगा। फिर इसके बाद देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर। आपका जो एग्ज़ाम होगा उस एग्ज़ाम में मार्क्स के हिसाब से आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। आपने जो भी एग्ज़ाम पास किया है अपने ग्रेजुएशन डिग्री वगैरह, उसकी जो मार्क्स हैं उसके हिसाब से आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कुछ जनरल कंडीशंस हैं कि आपको एडवर्टाइजमेंट की जो नोटिस है उसे केयरफुली रीड करना है, इसके उसी के बाद अप्लाई करना है। आप दूसरी तरफ कहीं पर भी अप्रेंटिस के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। Candidates who had training or job experience for a period of 1 year or more after the attainment of prescribed qualifications shall not be eligible. मतलब आपका क्वालिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद अगर आप एक साल से ज़्यादा के लिए, अगर एक साल से भी ज़्यादा टाइम के लिए आप, आप जॉब कर रहे हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। आ, इसके बाद ये जो नोटिस थी ये टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए थी। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे techni-, only for technician apprentice from serial number 20 to 25. The applicant for the position should not have completed 3 years after the passing of the qualifying examination as on the cutoff date of eligibility, that is 19th of August 2020. मतलब आपका जो क्वालिफाई होगा, अब ज-, जो भी आपका जो क्वालिफिकेशन है, आपको क्वालिफिकेशन कंप्लीट होने के 3 साल के बाद ये अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपको क्वालिफिकेशन कंप्लीट करके 3 साल से ज़्यादा का पीरियड हो गया है तो आप इस चीज़ के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। 19 अगस्त 2020 से 20 में आपका 3 साल कंप्लीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब अग-, आप अगर 2017 के पास आउट हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। In case the date of declaration of result is not mentioned in the marksheet, the candidate must submit a certificate. अगर आपका जो मार्कशीट है वहाँ पर डेट, अ, डेट का डिक्लेरेशन मेंशन नहीं है तो आपको एक सर्टिफिकेट लेना होगा अपने कॉलेज के प्रिंसिपल के पास से और वो सर्टिफिकेट आपको सबमिट करना होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट नोट दिए गए हैं, आप इसको पढ़ सकते हो। हम डायरेक्ट जाएंगे how to apply वाले सेक्शन पर। Requirement before filling online application form. आपको जो अप्लाई करना है, अगर आप ट्रेड अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको इस वाली वेबसाइट पर जाकर अपना Registration करवाना होगा। अगर आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको इस वाली वेबसाइट पर जाकर अपना जो Registration है वो करवाना होगा। और Registration करवाने के बाद आपको एक Registration नंबर मिलेगा जो कि आपको इस वाली वेबसाइट पर जब आप मेन, अ, पोजीशन के लिए अप्लाई करोगे वहाँ पर आपको ये Registration नंबर काम आएगा। फिर से एक बार जान लेते हैं।
अगर आपको ट्रेड अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करना है तो आपको पहले इस पर Registration करना होगा, और अगर आपको टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करना है तो आपको इस, इस वाले वेबसाइट पर जाकर आपको Registration करना होगा। इसके बाद आपको एक Registration नंबर मिलेगा, वो Registration नंबर आप मेन जब आप, आप अप्लाई करोगे वहाँ पर आपको काम आएगा। इस वाली इस वाली वेबसाइट पर जाकर आप जब अप्लाई करोगे तो आपको काम आएगा। यहाँ पर दिया गया है, it may be noted that in case candidate does not pre register themselves online, their registration of contract does not happen due to any reason. तो यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर आप Registration नहीं करोगे online apply, इस वाली वेबसाइट पर जाकर online apply करने से पहले आपको ऊपर के दोनों, दोनों में से किसी एक वेबसाइट पर आपको Registration करना होगा। अगर आप Registration नहीं करोगे तो आपका जो ये फॉर्म है वो कैंसिल हो सकता है, ठीक है। इसके बाद candidate must have an active email ID and mobile number, तो ये सभी को पता है, सभी के पास होगा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी। इसके बाद हम देखेंगे candidate should have scan copy of colour photograph. Colour photograph होनी चाहिए जिसकी साइज़ 20 से 50 के बी के बीच होनी चाहिए, और सिग्नेचर जो है वो ब्लैक इंक से होनी चाहिए और उसकी साइज़ 10 से 30 के बी के बीच में होनी चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। दोनों का भी फॉर्मेट जेपीजी होगा, फोटोग्राफ और जो सिग्नेचर है दोनों का फॉर्मेट जेपीजी होगा। इसके बाद में है candidate must ascertain the correctness of all information. आपको एक बार देखना होगा कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो करेक्ट है या नहीं। फिर इसके बाद how to apply देखेंगे। Candidates meeting the above prescribed eligibility criteria should visit our ONGC website. आपको Registration करने के बाद इस, इस वाली वेबसाइट पर आपको जाना होगा, ठीक है। आप यहाँ पर जाके अप्लाई कर सकते हो। इसमें दो पार्ट हैं, आपका Registration दो पार्ट में होने वाला है, जैसा कि यहाँ पर बताया गया है। There are two steps for registration process, part 1 and part 2. In part 1 registration, candidate has to fill his her basic details like name, category and has to create his own password. Part 1 जो Registration है इसमें आपको नाम, कैटेगरी और इस तरह की बेसिक चीज़ें फिल करनी पड़ेंगी। उसके बाद आपको एक पासवर्ड मिलेगा, आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा। और after successful part 1 registration, system generated registration number is sent in his registered email ID. आप जब पहला जो पार्ट 1 का जो Registration है वो कंप्लीट करोगे, इसके बाद आपको एक Registration नंबर मिलेगा ईमेल आईडी के थ्रू या फ़ोन नंबर पे, दोनों पे भी मिलेगा। और इस Registration नंबर के ज़रिए से आपको फिर से अप्लाई Login करना होगा सिस्टम में, और पासवर्ड जो मिला था आपको उससे आपको Login करना होगा। Candidates are advise to remember registration number and password, ठीक है। आपको Registration नंबर और पासवर्ड जो है वो सेव करना होगा कहीं पर। अब आते हैं पार्ट 2 Registration में। पार्ट 2 Registration में बताया गया है कि in part 2 registration candidate has to upload his scan photograph and signature, ठीक है, समझ गए। आपका जो ऊपर जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर के बारे में जो डिटेल में बताया गया था उसको अभी अपलोड करना पड़ेगा पार्ट 2 Registration में।
And furnish educational qualification experience details, इन सब चीज़ों को पार्ट टू में भरना पड़ेगा। This is the final submission process and after that candidate can not change the details. तो पार्ट टू का जो Registration है ये फाइनल हुआ, इसके बाद आप जो डिटेल्स हैं उनमें कोई भी चेंज नहीं कर सकते हो, तो इसलिए आपको यहाँ पर केयरफुली भरना पड़ेगा, ठीक है। Joining and verification of documents, यहाँ पर ज्वाइनिंग का जो मार्क्स के हिसाब से जो मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी उस मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। और ज्वाइनिंग के टाइम पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसके बारे में यहाँ पर कुछ मेंशन है। The verification of the original document shall be done prior to joining on a specific date. एक Registration फॉर्म मिलेगा आपको वेबसाइट पर, आप वहाँ से इस फॉर्म का डाउनलोड करके फिल कर सकते हो और आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर ये Registration फॉर्म काम में आएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई हैं। तो फ्रेंड्स, हमने आज का जो वीडियो है कि how to apply, इसको प्रैक्टिकली करके नहीं बताया क्योंकि थोड़ा सा इश्यू है। एक से दो दिन के अंदर हम प्रैक्टिकली ये करके बताएंगे कि अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। तो, तो फ्रेंड्स, ये था वीडियो जो कि ONGC की नोटिस पर बनाया गया था। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो, वीडियो को लाइक कर देना ताकि आपको हर एक गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके, ठीक है। So thank you, thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में।